हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? स्वागत है आप सभी लोगों का Abhipsa एजुकेशन फॉर एक्सीलेंस के इस ऑनलाइन क्लासेस पर। तो बच्चों, जैसे कि आप सभी लोगों को याद है, हम अपने लास्ट वीडियो में अपना अध्याय दो, जो कि है हमारा वास्तविक संख्या है, उसे स्टार्ट कर चुके थे। बच्चों, हमने उस वीडियो में ये जाना था कि हमें अध्याय दो के अंतर्गत कौन-कौन से टॉपिक्स पढ़ने को मिलने वाले हैं। अब उन्हीं टॉपिक्स को हम एक-एक करके पढ़ते हुए चलेंगे। तो चलिए बच्चों, आज की क्लास को हम स्टार्ट करते हैं। तो बच्चों, आज हम पढ़ने वाले हैं, आज जो हमारा टॉपिक होगा वो है वास्तविक संख्याओं का परिचय, जिसे हम अंग्रेजी में कहते हैं इंट्रोडक्शन टू रियल नंबर्स। देखिए बच्चों, हम वास्तविक संख्याओं को एकदम बेसिक से समझेंगे, बेसिक से जानेंगे, ताकि आपको वास्तविक संख्याओं को समझने में कहीं भी दिक्कतें ना आए। वास्तविक संख्याओं को बच्चों हम एक संख्या रेखा की सहायता से बहुत अच्छे से समझने वाले हैं। पहले हम एक संख्या रेखा बनाएंगे और उस संख्या रेखा की हेल्प से हम वास्तविक संख्याओं को बहुत अच्छे से सीखने वाले हैं। तो संख्या रेखा के बारे में बच्चों आप छोटी कक्षाओं से पढ़ते आ रहे हैं कि कैसे बनाते हैं संख्या रेखा। तो चलिए वापस से हम एक संख्या रेखा बनाते हैं। तो बच्चों याद कीजिए, आप छोटी कक्षाओं में पढ़ते थे तो संख्या रेखा कैसे बनाते थे। संख्या रेखा बनाने के लिए आप क्या करते थे, पहले स्केल लेते थे। मैंने यहां पर एक स्केल लिया भी, इसी प्रकार से आपको भी एक स्केल ले लेना है। स्केल लेने के बाद हम क्या करते हैं, स्केल लेने के बाद हम क्या करते हैं, एक लाइन खींचेंगे। मैंने अपने पेन को यहां पर रखा जीरो पर, और जीरो पर रखते हुए मैंने यहां 12 सेंटीमीटर लंबाई तक की एक लाइन खींच दी, ठीक है। अब बच्चों आगे हमारा क्या काम होगा, देखिए आगे हमारा क्या काम होगा, तो हमने जो लाइन खींची हुई है उस पर हम यहां पर पॉइंट लेंगे, बिंदु लेंगे। मैंने यहां पर जीरो पर पॉइंट लिया, वन पर पॉइंट लिया, टू पर पॉइंट लिया, थ्री पर पॉइंट लिया, फोर, फाइव, इसी तरह से आपको विभिन्न बिंदु लेना है जैसे मैं ले रहा हूं। और एक बात बच्चों आपको ध्यान रखना है, वो क्या, वो क्या ध्यान रखना, देखिए यहां पर यदि जीरो से वन, जीरो से वन तक के बिंदु के डिस्टेंस वन सेंटीमीटर है, तो वन से लेकर टू तक के जो बिंदु है उसकी भी डिस्टेंस वन सेंटीमीटर ही होनी चाहिए। कहने का मतलब ये हुआ कि दो बिंदुओं के बीच की दूरी समान होनी चाहिए सभी जगह। ऐसा नहीं कि यहां पर आप एक सेंटीमीटर ले रहे हो और यहां पर दो सेंटीमीटर, ऐसा नहीं होना चाहिए। सभी बिंदुओं की दूरी, बीच की दूरी इक्वल होनी चाहिए, बराबर होनी चाहिए, समान होनी चाहिए। ये आपको विशेष रूप से ध्यान देना है, ठीक है बच्चों।
अब यहाँ से हमारा स्केल का काम खत्म हो जाता है, हमने स्केल को हटा दिया। अब आगे अगला हमारा क्या होता है बच्चों, ये जो हमें शेप मिली है, आकृति मिला है, इस आकृति में हम दोनों साइड एरो का निशान लगाते हैं। अब आप लोग प्रश्न करोगे कि सर ये आप एरो का निशान क्यों लगा रहे हो, क्या ये लगाना जरूरी है? तो बच्चों मैं यहाँ पर आपको एक बात बता दूं, ये एरो का निशान आपको लगाना बहुत जरूरी है। क्यों? क्यों वो सुनिए, देखिए ये जो मैंने आकृति बनाई है ना, ये जो मैंने आकृति बनाई है, शेप बनाई है, तो ये जो शेप मैंने इस शेप पर ये जो एरो का निशान लगाया है, तीर का निशान लगाया है, ये बताता है कि ये जो आकृति है वो इस दिशा में, राइट हैंड साइड दिशा में जो है डायरेक्शन में अनंत लंबाई की ओर बढ़ रही है। ये बताने का काम कौन करता है? ये एरो। और ये एरो ये बताता है कि ये जो आकृति बनी हुई है वो लेफ्ट हैंड साइड में अनंत की ओर बढ़ रही है, अनंत लंबाई की ओर बढ़ रही है, ये बताने का काम करता है ये एरो का निशान। तब आपको जब भी अगर रेखा बनाना होता है तब आपको दोनों साइड, दोनों ये जो आकृति बनी है उसके दोनों साइड आपको ये तीर का निशान बनाना ही पड़ेगा। अगर आप भाई ये तीर का निशान नहीं बनाएंगे तब आपके जो प्रश्न है वो पूरे गलत हो जाएंगे, आपको एक भी नंबर नहीं मिलेगा। एक छोटी सी चूक किए तो आपके पूरे नंबर कट जाएंगे। तो आपको ध्यान देना है कि रेखा बनाते टाइम इसके दोनों साइड में आपको तीर का निशान, एरो का निशान लगाना ही है। और ये एरो का निशान क्या बताता है, क्या बताता है कि ये आकृति जो है ये इस साइड मतलब कि राइट हैंड साइड में क्या अनंत लंबाई की ओर बढ़ रही है, और ये जो आकृति है लेफ्ट हैंड साइड में पर भी अनंत लंबाई की ओर बढ़ रही है। ठीक बच्चों, अब देखिए, अब देखिए हमने अभी तक एक रेखा बना लिया है। अब, अब रेखा बनाने के बाद हम क्या करेंगे, अब रेखा बनाने के बाद हम क्या करेंगे, किसी पॉइंट पर, चलिए हमने यहां पर पॉइंट लिया था, मैंने इस पॉइंट पर ले लिया जीरो को। हम क्या करेंगे, किसी भी पॉइंट पर जीरो को ले लेंगे। मैंने इस सेंटर वाले पॉइंट पर जीरो को ले लिया। अब देखिए बच्चों, जीरो के बाद अगर मैं राइट हैंड साइड की ओर मूव करता हूं, राइट हैंड साइड की ओर मैं चलता हूं, तो जीरो के बाद आएगा वन, और ये वन कैसा है, पॉजिटिव है, धनात्मक में आपको ध्यान रखना है। जब हम राइट हैंड साइड की ओर बढ़ते हैं, जीरो पर थे, अब मैं राइट हैंड साइड की ओर बढ़ूंगा, यहां पर मैं राइट हैंड साइड की ओर बढ़ूंगा तो क्या होगा, यहां पर देखिए हम पहले पर कहां थे, जीरो पर थे, फिर हमने हम यहां पर लिखे वन, हम किस ओर चल रहे हैं, राइट हैंड साइड की ओर चल रहे हैं, फिर हमें मिल गया वन, और वन के बाद हमें मिल जाएगा फिर टू, फिर क्या मिल जाएगा बच्चों, फिर मिल जाएगा हमें थ्री, फिर हमें मिल जाएगा फोर, और इस तरह से हम कहा अनंत की ओर बढ़ने लग जाते हैं। पहले हम जीरो पर थे, फिर हम वन पर पहुंचे, राइट हैंड साइड में चल रहे हैं, फिर हम टू पर पहुंचे, फिर हम थ्री पर पहुंचे, फिर हम फोर पर पहुंचे, इस तरह से हम अनंत की ओर आगे बढ़ने लगे। अब देखिए बच्चों, अब क्या होगा कि मैं इस साइड चलूं, मैं पहले ऐसे खड़ा था, अब मैं इस साइड चलूं, लेफ्ट हैंड साइड में चलूं, तो वापस से मुझे वन तो मिलेगा, वापस मुझे वन मिलेगा, लेकिन अब मुझे मिलेगा नेगेटिव में। क्यों? क्योंकि मैं अब अपोजिट साइड में चल रहा हूं, लेफ्ट हैंड साइड में चल रहा हूं। तो जब हम जीरो से लेफ्ट हैंड साइड में चलते हैं तो मिलता है माइनस वन, फिर क्या मिलेगा, फिर मिलेगा माइनस टू, फिर हमें मिलेगा माइनस थ्री। इस तरह से हम वापस अनंत की ओर बढ़ने लग जाते हैं। किस डायरेक्शन में? नेगेटिव डायरेक्शन में। ठीक बच्चों, हमने यहां पर पॉजिटिव और नेगेटिव को समझ लिया। अब देखिए, अब यहां पर आप एक इंटरेस्टिंग बात सुनिए, अब यहां पर आप एक इंटरेस्टिंग बात सुनिए। मान लेता हूं कि मैं यहां पर वन पर खड़ा हूं। कहां पर खड़ा हूं? वन पर खड़ा हूं। मैं ऐसे वन पर खड़ा हूं। अब देखिए मैं कहां पर खड़ा हूं, बोल रहा हूं मैं वन पर खड़ा हूं। चलिए भाई इसको दूसरे कलर से लिख लेते हैं। चलिए मैं रेड कलर से लिख रहा हूं। तो यहां पर बच्चों मैं वन पर खड़ा हूं, ठीक है। अब मैं किस डायरेक्शन में, अब मैं चल रहा हूं राइट हैंड साइड पर। तो वन के बाद मैं कहां पर पहुंच जाऊंगा? टू पर पहुंच गया भाई। वन के बाद मैं कहां पहुंच गया? टू पर पहुंच गया। अब टू के बाद मैं फिर से चलना स्टार्ट करता हूं, मूव करना स्टार्ट करता हूं। तो टू के बाद मैं अब पहुंच जाता हूं थ्री पर, तीन पर पहुंच गया। अब थ्री के बाद फिर से मैं मूव करता हूं तो मैं पहुंच जाता हूं फोर पर। फिर फोर के बाद क्या आएगा? फाइव, फिर सिक्स, फिर सेवन, एट, और इस तरह से हम अनंत की ओर बढ़ने लग जाते हैं कुछ इस प्रकार से। अब देखिए बच्चों, अब देखिए यहां पर हमें संख्याओं का एक सेट मिला है, एक समूह मिला है, और इस समूह को हम एक नाम देने वाले हैं। वो क्या नाम देने वाले हैं? इसे हम कहते हैं बच्चों प्राकृत संख्या या फिर प्राकृतिक संख्या जिसे आप कहते हैं। इसी को हम अंग्रेजी में बोल देते हैं नेचुरल नंबर। हमने प्राकृतिक संख्या को समझ लिया। प्राकृतिक संख्या में क्या होते हैं? वन से स्टार्ट होते हैं और इन्फिनाइट की ओर हम चलते हैं। हमने यहां पर प्राकृतिक संख्या को समझ लिया। अब इस प्राकृतिक संख्या को बच्चों हम कहां पर लिखेंगे? हम यहां पर इस शेप में लिखेंगे। इस शेप की सहायता से हम वास्तविक संख्याओं को बहुत अच्छे से समझने वाले हैं। देखिए सबसे पहले हमने पढ़ा प्राकृतिक संख्या को, तो यहां पर मैंने लिख दिया प्राकृतिक संख्या। ठीक है बच्चों, मैंने यहां पर लिख दिया प्राकृतिक संख्या। और प्राकृतिक संख्या जो है वो वन से स्टार्ट हुआ था, फिर वन के बाद हम पहुंचे थे टू पर, टू के बाद हम पहुंचे थे थ्री पर, फिर हम पहुंचे फोर पर, फिर हम पहुंचेंगे फाइव पर, और इस तरह से हम अनंत की ओर बढ़ने लग गए थे। हमने प्राकृतिक संख्या जिसे हम नेचुरल नंबर कहते हैं बच्चों, उसको हमने समझ लिया। अब वापस से हम अपने संख्या रेखा पर आते हैं। अब देखिए भाई, अब यहां पर एक बात और देखिए, वो क्या है देखिए। तो अभी बच्चों मैं कहां पर खड़ा था? वन पर खड़ा था। वन से चलना स्टार्ट किया, one two three four five इस तरह से। अब, अब मान लेता हूं कि मैं जीरो पर खड़ा हूं। कहां पर खड़ा हूं?
ज़ीरो पर खड़ा हूं, तो ज़ीरो से मैंने मूव करना स्टार्ट किया, तो ज़ीरो के बाद मैं कहां पर पहुंच जाऊंगा, वन पर, वन के बाद मैं टू पर, टू के बाद थ्री पर, थ्री के बाद मैं पहुंच जाऊंगा फोर पर, फिर फाइव पर। इस तरह से मैं अनंत की ओर वापस से बढ़ने लग जाता हूं। अब वापस से मुझे बच्चों यहां पर नंबर के संख्या के एक नया सेट मिलता है, आप देख सकते हैं यहां पर हमें संख्याओं का एक नया समूह मिल रहा है जिसमें जीरो को भी शामिल किया गया है बच्चों। अब इस नए समूह को हम एक नया नाम देने वाले हैं जिसे आप लोग बोलते हो पूर्ण संख्या, जिसे हम अंग्रेजी में बोलते हैं क्या, होल नंबर। मतलब कि जो पूर्ण संख्या बच्चों वो जीरो से ही स्टार्ट होते हैं, जीरो के बाद आता है वन, वन के बाद टू, टू के बाद थ्री, फिर फोर, फाइव, इस तरह से हम इन्फिनाइट की ओर चलने लग जाते हैं। हमने यहाँ पर पूर्ण संख्या को भी समझ लिया। आप बच्चों इसको ऐसा भी समझ सकते हैं कि प्राकृत संख्या में जब हम पूर्ण संख्याओं को भी शामिल कर लेते हैं, पूर्ण सॉरी पूर्ण संख्या बोलते हैं मैं, प्राकृत संख्या में जब हम जीरो को भी शामिल कर लेते हैं तो संख्याओं का जो एक नया ग्रुप मिलता है, एक नया सेट मिलता है, समूह मिलता है, उसे हम कहते हैं पूर्ण संख्या। तो बच्चों पूर्ण संख्या कहां से स्टार्ट हो रहा है भाई, ये स्टार्ट हो रहा है जीरो से। अब यहां पर मैं लिख देता हूं उसको, तो कहां पर लिखा जाएगा ये, ये अब इस हमारे स्लाइड पर लिखते हैं। चलिए भाई अब यहां पर हम इसको लिखेंगे। देखिए देखिए हमने यहां पर पढ़ लिया अपने पूर्ण संख्या को, तो इसको मैं अच्छे से लिख देता हूं भाई ताकि आपको अच्छे से क्लियर विजिबल हो जाए। तो यहां पर मैंने लिखा बच्चों पूर्ण संख्या, और पूर्ण संख्या की शुरुआत हमने कहां से किया था, जीरो से किया था। फिर जीरो के बाद हम पहुंचे वन पर, फिर टू पर, फिर थ्री पर, और इस तरह से हम इन्फिनाइट की ओर, अनंत की ओर बढ़ने लग गए थे। ठीक है बच्चों, अब वापस हम अपने संख्या रेखा पर चलते हैं। तो हम वापस अपने संख्या रेखा पर आ गए। अब देखिए बच्चों, अब यहां पर एक नई बात सुनिए, क्या वो देखिए, देखिए अब यहां पर देखिए मैं जीरो से चलना स्टार्ट कर चुका था राइट हैंड साइड पर, तो सभी मुझे पॉजिटिव नंबर ही मिले। अब क्या होगा, मान लेता हूं कि मैं यहां पर जीरो पर खड़ा था, मैं कहां पर खड़ा हूं, जीरो पर खड़ा हूं। अब मैं उल्टी दिशा में चल रहा हूं, किस ओर, लेफ्ट हैंड साइड के डायरेक्शन में चल रहा हूं। तो जीरो के बाद मैं कहां पर पहुंच गया, अब माइनस वन पर पहुंच गया। मैं उल्टी दिशा में चल रहा हूं ना, तो यहां पर नेगेटिव में आ गया माइनस वन। अब माइनस वन से मैं मूव करना स्टार्ट करूंगा तो माइनस वन के बाद मैं कहां पहुंच जाऊंगा, माइनस टू पर पहुंच जाऊंगा। माइनस टू के बाद बच्चों आप लोग बताइए, मैं माइनस थ्री पर पहुंच जाऊंगा। इस तरह से मैं नेगेटिव डायरेक्शन में भी अनंत की ओर बढ़ने लग गया। वापस से बच्चों देखिए, वापस से हमें जो नंबर के एक हमें एक नया सेट मिला, एक नया ग्रुप मिला है। अब इस नए सेट को, इस नए ग्रुप को हम एक नया नाम देने वाले हैं बच्चों। इसको हम कहते हैं पूर्णांक संख्या, जिसे आप अंग्रेजी में बोलते हो इंटीजर नंबर। क्या कहते हैं? इंटीजर नंबर कहते हैं, पूर्णांक संख्या कहते हैं। और पूर्णांक संख्या में क्या होते हैं? ज़ीरो को शामिल किया जाता है, धनात्मक वाली संख्याएँ भी आती है और ऋणात्मक वाली संख्याएँ भी आती है। एक बात ध्यान रखना कि ये सभी संख्याएँ पूरा होते हैं, दशमलव वाले या फिर भिन्न वाले संख्याएँ इसमें नहीं आते हैं। तो बच्चों, हमने पूर्णांक संख्याओं के लिए संख्या रेखा को समझ लिया। अब इस पूर्णांक संख्या को हम अपने इस शेप पर लिखेंगे। तो चलिए भाई यहाँ पर लिखते हैं अपने पूर्णांक संख्या को। तो हमने पढ़ लिया बच्चों पूर्णांक संख्या को, पूर्णांक संख्या को भी हमने अच्छे से समझ लिया। तो पूर्णांक संख्या में सबसे पहले हम ज़ीरो पर थे, ज़ीरो के बाद हम किस डायरेक्शन में, राइट हैंड साइड के डायरेक्शन में मूव करना स्टार्ट किए। तो ज़ीरो के बाद हम पहुँचे वन पर, फिर टू पर, फिर थ्री पर। इस तरह से हम पॉजिटिव डायरेक्शन में अनंत की ओर बढ़ने लग गए थे। अब मैं लेफ्ट हैंड साइड में मूव करता हूं तो जीरो के बाद मैं पहुंच गया था माइनस वन पर, फिर माइनस टू पर, और इस तरह से मैं नेगेटिव डायरेक्शन में भी अनंत की ओर आगे बढ़ने लग गया। ठीक है बच्चों, हमने प्राकृतिक संख्या, पूर्ण संख्या और पूर्णांक संख्या को समझ लिया। देखिए अब देखिए वापस हम अपने संख्या रेखा पर चलते हैं। तो वापस बच्चों हम अपने संख्या रेखा पर आ गए। अब देखिए, अब यहां पर बच्चों मैं एक प्रश्न पूछता आप लोगों से, क्या जीरो और वन के बीच में और कोई संख्या आ सकती है कि नहीं? तो आप लोग कहेंगे कि सर हाँ आ सकती है। देखिए वो संख्या कौन सी हो सकती है, जैसे कि बच्चों मैंने लिखा यहां पर 0.1, जीरो दशमलव एक लिखा। इसका क्या मतलब होता है कि इसका जो मान होता है वो जीरो से बड़ा होगा और वन से छोटा होगा, क्योंकि ये जीरो से बड़ा है और वन से छोटा है, यहां पर पॉइंट लग गया है तो वन से तो छोटा है और जीरो से बड़ा है। मतलब कि जब हम इसको संख्या रेखा पर प्रदर्शित करेंगे तो संख्या रेखा पर ये जीरो और वन के किसी भी बिंदु पर मान लेते हैं कि यहां पर ये आएगा। ठीक है बच्चों, यहां तक क्लियर हुआ। अब मैं आप लोगों को कहता हूं कि बच्चों ये जो दशमलव लगा है, जो पॉइंट लगा, इसको हटाना है। अब इसको हम कैसे हटाएंगे, देखिए दशमलव को हटाने के लिए हम क्या करते हैं बच्चों, हम क्या करते हैं, इसके अंश व हर में गुणा करते हैं, अंश व हर में गुणा करते हैं। तो गुणा किसका करें, अब प्रश्न ये उठता है कि सर हम गुणा किसका करें। तो बच्चों देखो मैं इसको आसान तरीके से बता रहा हूं आपको। आपको एक को एज it is यहां पर उतार देना है, जैसे का तैसा उतार देना है। एक को मैंने उतार दिया। अब इसके नीचे में हर में, हर में हम क्या करेंगे, देखिए यहां पर 0.1 है, मतलब कि दशमलव के बाद एक अंक लिखा हुआ है, तब आपको एक जीरो यहां पर लगा देना है। क्या लगा देना है, एक जीरो लगा देना है और इसके सामने में एक लिख देना है। तो यहां पर ऐसा बोल सकते हैं कि 0.1 पर हमने ऊपर और नीचे 10 का किया है गुणा। क्या किया है, 10 का ऊपर और नीचे गुणा किए हैं, तब हमें 0.1 जो है वन अपॉन टेन, एक बटा दस के रूप में मिल गया है। अब बच्चों अब बच्चों मैं एक प्रश्न आप लोगों को बोलता हूं कि 0.2 को हमें यहां से दशमलव को हटाना है, तो दशमलव को हटाने के लिए क्या करेंगे बच्चों, पहले तो हम ये दो को एज it is यहां पर उतार देंगे, उसके बाद इसके नीचे में मतलब कि हर में, हर में हम क्या करेंगे, पहले यहां पर देखेंगे दशमलव के बाद एक संख्या है, तब आपको यहां पर एक जीरो लगा देना है भाई। जीरो लगाने के बाद इसके जस्ट सामने में आपको एक लिख देना है, तो ये हो गया दो बटा दस। अब देखिए, अब आप लोग बताइए, मैंने यहां पर लिखा 0.003, अब इसको हम क्या लिख सकते हैं। देखिए बच्चों, मैं आप लोगों को कहता है, चलिए बच्चों यहां पर दशमलव को हटाइए। हम दशमलव को कैसे हटाएंगे, पहले बात तो ये जीरो को छोड़ने के बाद जो भी संख्या बची है ये थ्री, थ्री को आपको एज it is लिख लेना है। अब इसके हर में, अब इसके हर में हम क्या लिखते हैं, तो दशमलव को देखते हैं, दशमलव के बाद यहाँ एक दो तीन, तीन संख्या दी गई है, तो आपको तीन जीरो यहाँ पर लगा लेना है। अब तीन जीरो लगाने के बाद हम इसके सामने में वन लगा देंगे। इसका मतलब क्या होता है कि 0.003 पर हमने ऊपर और नीचे, ऊपर और नीचे 1000 का कर दिया है गुणा। ठीक है बच्चों, अब देखिए यहां पर मैं आपको एक इंटरेस्टिंग बात बताने वाला हूं। देखिए 0.1 को हमने एक बटा दस के रूप में लिख लिया है, मतलब कि हमने इसको P बटा Q के रूप में लिख लिया है। किसके रूप में? P बटा Q के रूप में लिख लिया है, जिसमें P का मान है एक और Q का मान कितना है, दस है। मतलब कि इसको हमने अंश बटा हर के रूप में लिख लिया है। किसके रूप में बच्चों? अंश बटा हर के रूप में लिख लिया है। मैं यहां पर लिख देता हूं अंश बटा हर। अब आप लोगों को एक शब्द याद आ गया होगा, परिमेय संख्या। मैं किसकी बात कर रहा हूं? परिमेय संख्या की बात कर रहा हूं बच्चों। तो ऐसी संख्या जिससे हम अंश बटा हर या फिर P बटा Q के फॉर्म में रूप में लिख पाते हैं, उससे हम परिमेय संख्या कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों? परिमेय संख्या कहते हैं। हमने परिमेय संख्या को समझ लिया कि ऐसी संख्या जिसे हम P by Q के फॉर्म में रिप्रेजेंट कर पाते हैं या फिर अंश बटा हर के रूप में लिख पाते हैं, उसे हम कहते हैं परिमेय संख्या। यहां पर देखिए 0.2 को हमने जब दशमलव को हटाया तब ये बन गया दो बटा दस। ये वापस हमें P by Q के फॉर्म में मिल गया है, जहां P का मान कितना है, 2 है, और Q की वैल्यू कितनी है, यहां पर 10 है। मतलब कि इसको भी हमने अंश बटा हर के रूप में लिख लिया है। इसलिए बच्चों ये भी किसमें गिने जाएंगे, हमारे परिमेय संख्याओं में ही गिने जाएंगे। यहां पर देखिए बच्चों, यहां पर मैंने आपको दशमलव को हटाने के लिए कहा, तब हमने इसको कैसे लिखा, तीन बटा एक हजार हो गया। ये वापस से P by Q के फॉर्म में लिखा गया, मतलब कि अंश बटा हर के रूप में लिखा गया बच्चों। इसलिए इसलिए इसको हम क्या कहेंगे भाई, इससे हम कहेंगे परिमेय संख्या। बच्चों याद रखना है कि परिमेय संख्या को हम अंग्रेजी में रेशनल नंबर भी कहते हैं।
तो हमने इसको समझ लिया और इन सभी संख्याओं को बच्चों हम संख्या रेखा पर प्रदर्शित कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर देखिए 0.2 है 0.2 मतलब कि ये 0 से बड़ा है और 1 से छोटा है मतलब कि इसको जब संख्या रेखा पर प्रदर्शित करेंगे, रिप्रेजेंट करेंगे तो 0 और 1 के बीच में ये आएगा। उसी टाइप से यहाँ पर जो लिखा zero zero point zero zero three, इसको भी हम संख्या रेखा पर प्रदर्शित करेंगे तो ये 0 और 1 के बीच में कहीं पर आएगा। ठीक है बच्चों, तो ऐसी संख्या जिसे हम p बाई क्यू के फॉर्म में लिख पाते हैं या फिर अंश बटा हर के रूप में लिख पाते हैं, उन संख्याओं को बच्चों हम कहते हैं परिमेय संख्या। हमने परिमेय संख्या को समझ लिया। अब देखिए बच्चों, यहां पर मैंने जितने भी पूर्णांक संख्या लिखा है, यहां पर ये सभी क्या है, पूर्णांक संख्या है। सभी पूर्णांक संख्याओं को हम परिमेय संख्या रेशनल नंबर कह सकते हैं। कैसे कैसे वो सुनिए, देखिए मैं जीरो से स्टार्ट कर रहा हूं, तो चलिए भाई मैंने यहां पर लिया जीरो, मैं जीरो को भी एक परिमेय संख्या रेशनल नंबर कहता हूं। कैसे होगा देखिए, मैं जीरो के नीचे में हर में वन को लिख सकता हूं। जीरो के नीचे में आप कोई भी संख्या लिख सकते हैं, उसका मान जीरो ही होता है। चाहे तो आप एक लिखिए, दस लिखिए, बीस लिखिए, एक लाख लिखिए, दस लाख लिखिए, जीरो के नीचे में कोई भी संख्या लिखिए उसका मान होता है वन ही होता है। सॉरी वन बोल दिया मैं, जीरो के नीचे में कुछ भी रखिए उसका मान कितना होता है, जीरो होता है। इसलिए इसलिए यहां पर यह भी p बाई क्यू के फॉर्म में लिखा गया बच्चों, जहां p की वैल्यू क्या है, जीरो है और q की वैल्यू क्या है, वन है। मतलब कि इसको भी हमने अंश बटा हर के रूप में लिख लिया है, तो ये भी हमारे किसमें गिने जाएंगे, अब ये हमारे रेशनल नंबर मतलब कि परिमेय संख्याओं में ही गिने जाएंगे। तो जितने भी पूर्णांक संख्या है उसको हम एक परिमेय संख्या कह सकते हैं। और एग्जाम्पल से समझते हैं, चलिए कोई दिक्कत नहीं, और एग्जाम्पल लेते हैं हम। यहां पर मैं ले रहा हूं अब वन को, तो वन के नीचे में मैं किसी भी संख्या के नीचे में मैं वन लिख सकता हूं, वन लिख सकता हूं। जब वन को वन से हम डिवाइड करते हैं, भाग करते हैं, तब इसका जो मान आता है वन ही आता है। मतलब कि हमने वन को p बाई क्यू के फॉर्म में लिख लिया है, अंश बटा हर के रूप में लिख लिया है। और जिन संख्याओं को हम अंश बटा हर p बाई क्यू के फॉर्म में लिख पाते हैं उससे क्या कहते हैं बच्चों, उसे हम कहते हैं रेशनल नंबर कहते हैं। इसी टाइप से अगर मैं बात करूं, चलिए चलिए अब मैं बात कर रहा हूं दस का, तो 10 किसी भी संख्या के नीचे में हर हर में हम एक लिख सकते हैं। मैंने यहां पर भी 10 को भी p बाई क्यू के फॉर्म में लिख दिया है, इसलिए 10 भी हमारे क्या होंगे, एक परिमेय संख्याओं में ही गिने जाएंगे। इसी टाइप से बच्चों यहां पर देखिए, अब यहां पर भाई ये है ऋण एक है, तो ऋण एक के नीचे में भी मैं एक लिख सकता हूं। किसी भी संख्या के नीचे में आप एक लिख सकते हैं। इसको मैंने p बाई क्यू के फॉर्म में लिख दिया है। तो नेगेटिव वाले जो भी इंटीजर नंबर होते हैं वो किसमें आएंगे, रेशनल नंबर में ही आएंगे। इसी टाइप से बच्चों मैंने यहां पर लिखा ऋण बीस, क्या लिखा, ऋण बीस लिखा। अब ये भी क्या है, हमारे इंटीजर नंबर है, इसके नीचे में मैं वन लिख सकता हूं। किसी भी संख्या के नीचे में आप वन लिख सकते हैं। इसको मैंने p बाई क्यू के फॉर्म में लिख दिया है, तो ये भी मेरे किसमें गिने जाएंगे, परिमेय संख्याओं में ही गिने जाएंगे। एक बात, एक बात विशेष रूप से ध्यान देना बच्चों, वो क्या है कि हर में जो क्यू का मान होता है, जो क्यू का मान होता है वो कभी भी आपको जीरो नहीं लेना है। अगर मान लें कि पी में यानी कि अंश में मैंने यहां पर लिया पांच, क्या लिया भाई, पांच लिया। अब यहां पर मैं क्यू की जगह बच्चों रख रहा हूं जीरो। अब यहां पर आपको एक विशेष बात ध्यान रखना है कि किसी भी संख्या को जब हम जीरो से डिवाइड करते हैं तो वो अनडिफाइंड होता है, अनंत होता है। ये अनंत होता है, अनडिफाइंड होता है, इसको हम परिमेय संख्याओं में नहीं रख सकते, ये अनडिफाइंड है। तो यहां पर हम एक शर्त लगाते हैं कि जब p बटा q के रूप में लिखते हैं तो q का मान कभी भी जीरो नहीं होना चाहिए। क्यों? क्योंकि अगर हम जीरो रख देंगे तो ये अनडिफाइंड हो जाएगा, यहां पर अनंत मिल जाएगा और अनंत हमारा एक परिमेय संख्या नहीं है। तब हमने बच्चों यहां पर परिमेय संख्याओं को भी समझ लिया। परिमेय संख्या जिसे हम p बाई क्यू के फॉर्म में लिख पाते हैं, अंश बटा हर के रूप में लिख पाते हैं, और उन सभी संख्याओं को हम कहां पर संख्या रेखा पर प्रदर्शित कर सकते हैं, उससे हम कहते हैं बच्चों परिमेय संख्या। हमने परिमेय संख्या को समझ लिया और सभी पूर्णांक संख्याओं को हमने क्या कहा है, हमने कहा है बच्चों परिमेय संख्या। तो ये सभी पूर्णांक संख्याएं को हम कह रहे हैं अब परिमेय संख्या, रेशनल नंबर। मैंने यहां पर लिखा परिमेय संख्या, ठीक है। परिमेय संख्या में जीरो भी आ गया था भाई, माइनस फाइव को हम भी परिमेय संख्याओं में रख सकते हैं। अगर मैं चाहूं तो जीरो पॉइंट वन को, ये पॉइंट को हटाकर मैं इसको पी बाई क्यू के फॉर्म में लिख सकता हूं। इसी टाइप से बच्चों दस की मैं बात करूं, ये जो बाईस बटा सात होता है ना, ये बाईस बटा सात भी जो हमारे परिमेय संख्याओं में ही गिने जाते हैं। तो इस प्रकार से हमें परिमेय संख्या समझ में आ गया कि परिमेय संख्या किसे कहते हैं। अब देखिए बच्चों, हम वापस अपने संख्या रेखा पर चलते हैं। तो चलिए भाई, हम वापस अपने संख्या रेखा पर आ गए हैं। अब यहां पर मैं आपको एक नई बात बताने वाला हूं। क्या नई बात बताने वाला हूं वो आप अच्छे से सुनिए। देखिए अब यहां पर हम एक नई बात जानने वाले हैं। देखिए, देखिए बच्चों, अब आप लोग एक संख्या पढ़ते आ रहे हैं, ये मैंने यहां पर लिखा रूट टू, मैंने यहां पर लिखा रूट टू, और रूट टू का मान आप सभी लोगों को पता है ये कितना होता है, ये होता है एक दशमलव चार एक चार, और ये खत्म नहीं होता, चलते रहता है। हमें दशमलव के बाद असंख्य संख्याएं मिलती है। अब बच्चों बताइए कि रूट टू को हम रूट टू को परिमेय संख्या कहेंगे कि क्या कहेंगे? हम, मैं पूछ रहा हूं कि रूट टू को हम क्या कहेंगे, परिमेय कहेंगे कि नहीं कह सकते? तब आप लोग कहोगे कि सर रूट टू के नीचे में हम तो वन लिख सकते हैं, तो ये परिमेय संख्याओं में गिने जाएंगे। तो आप बिल्कुल गलत जवाब दे रहे हैं बच्चों, ऐसा नहीं होगा। देखिए यहाँ पर जो वर्गमूल दो है इसका मान होता है एक दशमलव चार एक चार और यहाँ पर ये खत्म नहीं होता है, चलते रहता है। यहाँ पर देखिए ये जो नंबर है ना, ये जो नंबर लिखा है रूट टू का मान जो लिखा है, वैल्यू लिखा है, वो एक इंटीजर नंबर नहीं है। अब याद कीजिए अपने परिमेय संख्याओं को, जितने भी मैंने परिमेय संख्या बताए उसके ऊपर और नीचे मतलब अंश व हर में हमेशा हमें एक पूर्णांक संख्या इंटीजर नंबर ही मिले था। पूर्णांक का मतलब मैं बता चुका हूं कि पूर्णांक वे अंक होते हैं जो पूरा होते हैं, दशमलव वाले या फिर भिन्न वाले नहीं होते। यहां पर वर्गमूल दो का मान होता है एक दशमलव चार एक चार और ये खत्म नहीं होता, चलते रहता है। इसके नीचे में हम एक तो लिख दिए, लेकिन जो ऊपर का मान होता है वो एक इंटीजर नंबर पूर्णांक संख्या नहीं है, इसलिए बच्चों हम इसको, इसको अपने परिमेय संख्याओं में नहीं रखेंगे। तब प्रश्न ये उठता है कि सर कि इसको हम परिमेय संख्याओं में नहीं रख रहे हैं, तब इसको हम कहां पर रखेंगे? तो बच्चों ध्यान रखना कि रूट टू को हम अब एक नया नाम देने वाले हैं और उस नया नाम को हम कहते हैं अपरिमेय संख्या। क्या कहते हैं बच्चों? अपरिमेय संख्या कहते हैं। तब मैंने यहां पर जो बाहर में एक शेप बनाया है, गोला बनाया है, इस पर मैं लिखूंगा अपरिमेय संख्या। तो अपरिमेय संख्या में सबसे पहले हमने उदाहरण में देखा था रूट टू। क्या देखा था भाई? रूट टू देखा था। और एक बात आपको ध्यान रखना बच्चों कि रूट टू है, जो रूट टू का मान होता है एक दशमलव चार एक चार होता है, मतलब कि इसको भी हम संख्या रेखा पर प्रदर्शित कर सकते हैं। तो ये एक से तो बड़ा है और दो से छोटा है, मतलब कि एक और दो के बीच में कहीं पर ये आएगा रूट टू। ठीक है, हमने यहां पर समझ लिया रूट टू को। अब देखिए कुछ और एग्जाम्पल मैं लेता हूं। अब मैं ले रहा हूं यहां पर under root three, root three मैं ले रहा हूं। अब बच्चों बताइए इसको मैं परिमेय में रखूं कि अपरिमेय में रखूं? तो सबसे पहले आपको यह पता होना चाहिए कि रूट टू का मान होता है एक दशमलव सात तीन दो एक और ये खत्म नहीं होता, ये चलते रहता है इन्फिनाइट की ओर। अब देखिए बच्चों इसके नीचे में मैं चाहूं तो एक तो लिख सकता हूं, लेकिन जो ऊपर का मान आया है, जो ऊपर का मान आया है वो एक पूर्णांक संख्या नहीं है, दशमलव वाली संख्या है। और हमारे परिमेय संख्या में क्या थे, ऊपर और नीचे दोनों साइड में हमारे पूर्णांक संख्या ही आते थे, यहां पर दशमलव वाली संख्या आ गए हैं। इसके नीचे में मैं एक लिख भी दूं तब भी, तब भी इसको हम परिमेय संख्याओं में नहीं रख सकते, क्योंकि वर्गमूल तीन का मान कितना होता है एक दशमलव सात तीन दो एक और ये खत्म नहीं हो रहा, चलते जा रहा है। इसलिए अब इसको हम कहां पर रखते हैं भाई, इसको हम रखते हैं अपने अपरिमेय संख्याओं में। तो अगला हमारा एग्जाम्पल यहां पर बच्चों क्या आ गया, वर्गमूल तीन आ गया। ठीक है, अब, अब बच्चों मैं आप लोगों से एक प्रश्न पूछता हूं, मैं एक प्रश्न पूछता हूं कि बताइए मेरे बच्चों कि जो वर्गमूल चार है, रूट फोर है, इसे मैं परिमेय में लूं कि अपरिमेय में लूं? तो मेरे सभी बच्चे जवाब देंगे कि सर यहां पर रूट लगा है, और रूट देखकर वो कहेंगे कि सर हम इसको अपरिमेय संख्याओं में रखने वाले हैं। तो my dear student आप बिल्कुल गलत जवाब दे रहे हो। जो स्क्वायर रूट फोर है, जो वर्गमूल चार है, उससे हम अपरिमेय संख्याओं में नहीं रखते, बल्कि परिमेय संख्याओं में रखते हैं। कैसे कैसे वो आप सुनिए। देखिए जो वर्गमूल चार है इसको हम दो लाइन हल कर सकते हैं। कैसे? यहां पर मैंने स्क्वायर रूट को एज इट इज लिख दिया और फोर, फोर को हम लिख सकते हैं two to the power two, मतलब कि टू का स्क्वायर हो गया। तो यहां पर देखिए, यहां पर क्या हो जाएगा, यहां पर मैंने दो की घात दो को एज इट इज लिख दिया। अब यहां पर जो रूट होता है, रूट का मतलब होता है एक बटा दो, और ये एक बटा दो कहां पर लिखाता है, इसके घात पर लिखाता है। अब यहां पर घातांक का एक छोटा सा नियम लगता है, वो क्या कहता है कि घात के ऊपर घात है, घात के ऊपर घात है तो घातों का हो जाता है यहाँ पर गुणा। मैंने दो को उतार दिया और इसके घात को उतार दिया, अब इन दोनों घात का आपस में हो जाएगा गुणा। तो यहाँ पर ये हो जाएगा दो की घात दो गुना एक बटा दो। अब बच्चों यहाँ पर देखिए ऊपर में दो है और नीचे में दो है। अब यहाँ पर हो जाएगा दो की घात एक, मतलब कि होता है कि दो, दो की घात एक मतलब दो ही होता है, और दो हमारा क्या है, दो हमारा एक पूर्णांक संख्या है। और मैं आपको पीछे ही बता चुका हूं कि क्या, कि प्रत्येक पूर्णांक संख्या को हम परिमेय संख्या कह सकते हैं। क्यों? क्योंकि इसके नीचे में मैं वन लिख सकता हूं। इससे बच्चों हमने p बाई क्यू के फॉर्म में लिख दिया है, अंश बटा हर के रूप में लिख दिया है। इसलिए यहां पर देखिए आप वर्गमूल चार को, वर्गमूल चार को परिमेय संख्याओं में रखेंगे। क्यों? क्योंकि जब हमने इसको हल किया तो टू आया और टू हमारे परिमेय संख्याओं में गिने जाते हैं। ये अधिकतर प्रश्न पूछे जाते हैं बच्चों को कंफ्यूजन करने के लिए कि बताइए वर्गमूल चार परिमेय संख्या की अपरिमेय संख्या है। तब बच्चों आपको यहां पर चतुराई दिखाना है भाई, और उसको सॉल्व करके यहां पर टू ला लेना है, और टू हमारा एक पूर्णांक संख्या है, और प्रत्येक पूर्णांक संख्या क्या है, एक रेशनल नंबर है, परिमेय संख्या है। हमने यहां पर यह समझ लिया। तो हमने बच्चों, हमने अपरिमेय संख्याओं को भी समझ लिया, हमने अपरिमेय संख्याओं को भी बहुत अच्छे से समझ लिया। अपरिमेय संख्याओं में और एक एग्जांपल आता है बच्चों, वो आपको ध्यान रखना है, ये पाई। क्या लिखा मैंने? पाई लिखा। ये जो पाई है ना, ये पाई भी हमारे अपरिमेय संख्याओं में ही गिने जाते हैं, जबकि जो पाई का मान होता है बाईस बटा सात, वो परिमेय संख्याओं में रखे जाते हैं। तो बच्चों हमने प्राकृतिक संख्या, पूर्ण संख्या, पूर्णांक संख्या, परिमेय संख्या और अपरिमेय संख्याओं को बहुत अच्छे से समझ लिया। बच्चों यहां पर मैं आपको बात बता दूं कि इतने सारे हम संख्याएं जो लिखे हैं, उन सभी संख्याओं को हम संख्या रेखा पर प्रदर्शित कर सकते हैं, रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तब यहां से देखिए, तब यहां से देखिए आप, आप एक इंटरेस्टिंग बात सुनिए, क्या देखिए, तो इन सभी संख्याओं को, इन सभी संख्याओं को अब हम एक नया नाम देने वाले हैं, जिसे हम कहते हैं बच्चों वास्तविक संख्या। देखिए हम वास्तविक संख्या को पढ़ लिए, समझ लिए, और हमको पता भी नहीं चला कि सर आपने कब वास्तविक संख्या को बता दिया। हमने शुरुआत किया था प्राकृतिक संख्या से और उसको हमने खत्म कर दिया कहां पर, वास्तविक संख्या। अब बच्चों यहां पर यहाँ पर हम वास्तविक संख्या की डेफिनेशन खुद से भी बना सकते हैं। क्या हो जाएगा कि वास्तविक संख्या में क्या होते हैं, परिमेय संख्या और अपरिमेय संख्याओं के संग्रह को, इतने सभी संख्याओं को यहाँ पर प्राकृतिक संख्या को भी हम परिमेय संख्याओं में रख सकते हैं, पूर्ण संख्याओं को भी हम परिमेय संख्या में रख सकते हैं, पूर्णांक संख्याओं को भी हम परिमेय संख्या में रख सकते हैं। तो परिमेय संख्याओं और अपरिमेय संख्याओं के संग्रह को हम क्या कहते हैं बच्चों, हम कहते हैं वास्तविक संख्या। आप इस चित्र के माध्यम से भी समझ सकते हैं कि ये परिमेय संख्याओं और अपरिमेय संख्याओं के संग्रह को हम क्या कहते हैं, वास्तविक संख्या कहते हैं। ये इसकी पहली परिभाषा हुई बच्चों। दूसरी परिभाषा आप सुनिए। तो अब भी मैंने एक लाइन बोली थी कि इतने सारे जो मैंने यहाँ पर संख्याएं लिखी है उन संख्याओं को हम संख्या रेखा पर प्रदर्शित कर सकते हैं। तब यहाँ पर वास्तविक संख्या की दूसरी परिभाषा क्या हो जाएगी, इसमें यह हो जाएगा कि वे सभी संख्याएं जिससे हम संख्या रेखा पर प्रदर्शित कर सकते हैं उन संख्याओं को हम वास्तविक संख्या कहते हैं। यहां पर मैंने आपको दो परिभाषा बता दी और ये परिभाषा रटने की जरूरत नहीं है, आप इस चित्र की सहायता से और इन सभी को देखकर समझ सकते हैं कि मैंने कहां से परिभाषा बोली है। तो दोनों परिभाषा आपको याद रखनी है। ठीक है बच्चों, हमने वास्तविक संख्या को समझ लिया। अब देखिए यहां पर एक प्रश्न पूछा जाता है, अधिकतर बच्चों से एक प्रश्न पूछा जाता है। देखिए क्या कि प्राकृत संख्या में सबसे छोटी संख्या कौन सी है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्राकृत संख्या में सबसे छोटी संख्या कौन सी है, बताइए बच्चों कौन सी है। तो याद रखना है कि जो संख्या जहां से स्टार्ट हो रही है, जहां से प्रारंभ हो रही है, वही सबसे छोटी संख्या होती है। प्राकृत संख्या जो है वो वन से ही स्टार्ट हो रहा है, तो प्राकृत संख्या में सबसे छोटी संख्या ये हो जाएगा वन। और सबसे बड़ी संख्या अगर आपसे पूछा जाए तब आपको कहना है कि इसको ज्ञात नहीं किया जा सकता। क्यों? क्योंकि ये भाई अनंत की ओर बढ़ रहे हैं, अनंत की ओर बढ़ रहे हैं, तो मतलब कि अनडिफाइन है, मतलब कि सबसे बड़ी प्राकृत संख्या को हम ज्ञात नहीं कर सकते। अब बच्चों आप लोग बताइए भाई, आप, आप लोग की बारी है कि पूर्ण संख्या में सबसे छोटी संख्या कौन सी है, कौन सी है भाई? तो पूर्ण संख्या जो है वो जीरो से स्टार्ट हो रही है, तो पूर्ण संख्या में सबसे छोटी संख्या हमारा हो जाएगा जीरो, और सबसे बड़ी संख्या जिसे हम ज्ञात नहीं कर सकते। ठीक, ये दो ही प्रश्न ज्यादा पूछे जाते हैं बच्चों को कंफ्यूजन करने के लिए। ठीक है बच्चों, तो बच्चों यहां पर हमने आज की इस क्लास में हमने वास्तविक संख्याओं को बहुत अच्छे से समझा है, संख्या रेखा की सहायता से हमने वास्तविक संख्याओं को अच्छे से समझा है, हमने आपको हर चीज क्लियर किया है, हमने बहुत सारे एग्जाम्पल के थ्रू समझा है कि वास्तविक संख्या किसे कहते हैं। अब बच्चों हम मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो में एक नया टॉपिक के साथ, तब तक के लिए आप पढ़ते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए। धन्यवाद।